हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं एक्सिस बैंक की तरफ से अभी रिसेंटली Personal Loan का ऑफ़र। इस ऑफ़र के तहत आप पचास हज़ार रुपये से लेकर के पंद्रह लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। बैंक जाने की भी आवश्यकता नहीं है, आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अप्रूव होने के बाद आपको बैंक से कॉल आएगा और बैंक जा कर के आप प्रोसेस को कंप्लीट करेंगे। तो ऑनलाइन प्रोसेस क्या है, चलिए देखते हैं।
तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं आप सभी के सामने ऑफिशियल वेबसाइट दिख रहा होगा। मैं जैसे जैसे फॉर्म को फिलअप करूंगा उस तरह से ही आपको फॉर्म को फिलअप करना है। तो थोड़ा सा मैं अगर स्क्रॉल करता हूं तो यहाँ पर एक ऑप्शन आप देखेंगे तो Personal Loan EMI calculator का। तो लोन लेने से पहले एक बार आप कैलकुलेट करके ज़रूर देख लीजिए कि आपका ईएमआई क्या पड़ेगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको क्या लगेगा और साथ में आपको कितना ज़्यादा इंटरेस्ट पे करना पड़ सकता है। तो हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो एक नया पेज हमारे सामने ओपन होगा। तो थोड़ा सा हम स्क्रॉल करेंगे तो अब यहाँ पर देख सकते हैं ऑलरेडी पचास हज़ार यहाँ पर सेलेक्ट है, रेट ऑफ इंटरेस्ट भी यहाँ पर सेलेक्ट है और यहाँ पर टेन्योर भी सेलेक्ट है, यानी कितने मंथ के लिए आप लोन ले रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हाई यहाँ पर जो है यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह लाख रुपए तक का लोन के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है साढ़े दस परसेंट से लेकर के चौबीस परसेंट तक यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट है। और टेन ईयर जितने मंथ के लिए लोन देगा तो बारह मंथ मिनिमम है और मैक्सिमम यहाँ पर साठ मंथ है। तो हम पचास हज़ार का ही कैलकुलेशन आप सभी को करके बताते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मंथली ईएमआई जो पे करना पड़ेगा चार हज़ार चार सौ सात रुपये आपको मंथली ईएमआई पे करना पड़ेगा। और यहाँ पर देखेंगे राइट साइड में तो पूरा यहाँ पर कैलकुलेट आपको बता रहा है कि प्रिंसिपल अमाउंट जो आपको अमाउंट मिलेगा पचास हज़ार आपको अमाउंट मिलेगा और इसमें जो इंटरेस्ट आपको लगेगा दो हज़ार आठ सौ छियासी रुपये आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। और टोटल जो अमाउंट बैंक आपसे लेगा बावन हज़ार आठ सौ छियासी रुपये आपसे टोटल अमाउंट लिया जाएगा बैंक की तरफ से। अब दोस्तों मैं थोड़ा सा अगर स्क्रॉल करता हूं नीचे तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ईएमआई का कैलकुलेशन यहाँ पर दिया हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हैं प्रिंसिपल अमाउंट हमारा है उनचालीस सौ सत्तर रुपये और यहाँ पर देख सकते हैं इंटरेस्ट चार सौ सैंतीस रुपये है। तो दोनों को ऐड करके जो हमारा यहाँ बन रहा है चार हज़ार चार सौ सात रुपये बन रहा है। तो इस तरह से घटते हुए आपका अमाउंट चला जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पर पता चल गया है कि आपको ईएमआई क्या पे करना पड़ेगा, क्या आपको इंटरेस्ट लगेगा। इसके बाद अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो ऊपर में देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको दिखेगा अप्लाई now का। अप्लाई now वाले ऑप्शन पर जाएंगे और लेफ्ट में यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको दिखेगा Instant Personal Loan का। तो इस पर एक बार आपको क्लिक करना है तो एक नया पेज यहाँ पर फिर से आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो दो ऑप्शन आपको दिखेगा। एक तो ऑप्शन है एक्सिस बैंक के, यदि आप कस्टमर हैं तो फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यदि आप एक्सिस बैंक के कस्टमर नहीं हैं तो I am not an Axis Bank customer, इस पर आपको क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर I am not पर क्लिक करता हूँ।
इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछेगा कि आपका सिटी क्या है, तो यहाँ पर पाँच सिटी दिया हुआ है, पाँच छः सिटी, इसमें से अगर आपका कोई सिटी है तो सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपका इसमें से कोई सिटी नहीं है तो आप अदर पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन है इनकम रेंज, यानी आपका इनकम क्या है। तो इनकम आपको ज़्यादा से ज़्यादा रखना है तो 40 से पचास हज़ार मैं इनकम डाल देता हूँ। इसके बाद मैं सबमिट बटन पर क्लिक करूँगा। सबमिट करने के बाद एक नया पेज हमारे सामने यहाँ पर ओपन होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एक फॉर्म यहाँ पर ओपन हो चुका है, तो इस फॉर्म को फिलअप करना है। तो फर्स्ट में यहाँ पर नो सेलेक्ट है, यानी पहले ही हमने नो कर दिया था कि इस बैंक के हम कस्टमर नहीं हैं। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं नेम है, तो जो भी नेम आपका रहेगा नाम यहाँ पर डालना है। नाम आपका वही होना चाहिए जो आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड में नाम है। इसके बाद यहाँ पर नंबर है, नंबर आपका चालू होना चाहिए क्योंकि उस पर ओटीपी वगैरह जा सकता है। इसके बाद ईमेल आईडी है, ईमेल आईडी भी आपको जेन्युइन डालना है। फिर आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, सिटी सेलेक्ट करना है, सैलरी सेलेक्ट करना है। और इसके आगे यहाँ पर देख सकते हैं चालीस हज़ार से पचास हज़ार तक हमने अपना इनकम यहाँ पर बताया था पहले ही, वो यहाँ पर शो कर रहा है। इसके बाद यहाँ पर कैप्चा है, कैप्चा डालने के बाद यहाँ पर चेकबॉक्स पर टिक करना है, टिक करने के बाद आपको सबमिट करना है। तो चलिए मैं जल्दी से यहाँ पर इसको फिल कर देता हूँ, उसके बाद मैं सबमिट करता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ओटीपी हमारे नंबर पर भेजा गया है। जैसा कि मैंने आप सभी को बताया था कि एक ओटीपी जाएगा आपके मोबाइल पर, तो वो ओटीपी यहाँ पर मुझे डालना होगा और डालने के बाद हम सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो चलिए हम ओटीपी डाल लेते हैं, इसके बाद हम सबमिट पर क्लिक करते हैं। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे एक मैसेज शो हो रहा है मेरे लिए। तो दोस्तों बैंक की तरफ से एक कॉल मेरे पास आएगा और उस कॉल में हमसे कुछ इन्फॉर्मेशन पूछेगा बैंक, उसके बाद ही इस लोन को अप्रूव्ड किया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं एक्सिस बैंक आपको कितने लाख तक का लोन दे सकता है इंस्टेंट में। दोस्तों मैंने और भी बैंक पर वीडियो बना रखा है, यदि आप उन सभी वीडियो को देखना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। और जिन भी बैंक से आपको लोन लेना रहेगा आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं उन वीडियो को देख करके। तो इसी तरह के अमेजिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। चलिए फिर मिलते हैं।